नमस्कार दोस्तों स्वागत है। आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल एस्ट्रो सच में जै श्री राम जै महाकाल जै बजरंग बली दोस्तों वेलकम बैक। आपके अपने चैनल एस्ट्रो सच में आपका बहुत-बहुत स्वागत है। महादेव की कृपा आप और आपक इस वीडियो में हम आपको उन भाग्यशाली राशियों के बारे में बताने वाले है इसलिए आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखे बिल्कुल भी इस वीडियो को आप मिस ना करें क्योंकि यह वीडियो इन राशिवालों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाली है दोस्तों वीडियो शुरू करें सबसे पहले भगवान शनिदेव के सच्चे भक्त वीडियो को एक लाइक अभी कर दे कमेंट्स बॉक्स जैशनिदेव अवश्य लिखें जिससे भगवान शनिदेव का आशीरवाद आपको सीधे प्राप्त हो सके और साथ ही साथ अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सबस्क्राइब करके बैल बैल को प्रेस करें जिससे समय समय पर इसी प्रकार की महत्वपूर्ण ज्यानवर्धक वीडियो आप लोगों तक पहुँच सके और ज्यादा से ज्यादा इसे वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर करें तो बात करते हैं और भाग्यशाली के बारे में जिनको भगवान शनिदेव काशी बाद से अब मिलने वाली है अपार खुशियां ही खुशियां चलिए शुरू करते हैं दोस्तों जैसा कि आप सभी लोग जानते ही हैं कि हिंदू धर्म में काफी सारे देवी देवताओं की मान्यता है आपको बता दें कि इन देवी देवताओं में से एक नाम शनिदेव का भी आता है भगवान शनिदेव सर्वोच्छ न्यायाधीश है और भगवान शनिदेव अनुचित कार्य करने वालों को समय पर धंड भी देते हैं शनिदेव सूर्य पुत्र और कर्म फल के दाता मानी जाती है। और आपको बता दें कि मोक्ष को प्रधान करने वाले एक मात्र भगवान शनिदेव ही है। शनिदेव को लेकर बहुत सारे लोगों के अंदर घबराहट होती है। लेकिन सच बात तो यह है कि शनिदेव करते हैं, पाप करते हैं, दूसरों को नुकसान पहुंचाते हैं। भगवान शनिदेव उन्ही को दंड देते हैं। आपको बता दें कि अब भगवान शनिदेव की कृपा बारह राशियों में से कुछ राशिवालों पर होने वाली है। इन राशिवालों पर भगवान शन अपार खुशियां ही खुशियां दोस्तों, आपको बता दें कि भगवान शनिदेव की विशेश कृपा इन राशी वालों पर होने वाली है। भाग्यशाली राशियों के बारे में हम बात कर रहे हैं, जिन खुशनसीब और भाग्यशाली राशियों पर भगवान शनिदेव की कृपा होने वाली है। जो लोग विदेश में रहकर नौकरी करना चाहते हैं या पढ़ाई करना चाहते हैं, उन्हें विदेश में नौकरी और पढ़ाई करने की संभावना बन रही है। साथ ही साथ इस राशि के लोगों की आय में व्रिद्धी होगी, जो लोग व्यापारी हैं, उनको व्यापार में ज्यादा मुनाफ़ा होने की संभावना बनी हुई है। आप अपने सभी कार्य को सफलता पूर्वक पूरा करेंगे। भगवान शनिदेव की विशेश क्रिपा मकर राशिवालों आपके उपर बंद रही है, जिससे आपके जीवन के सभी दुख दर्द और कष्ट मिटने वाले हैं, और आपको अपने जीवन में मिलने वाली है। अब अपार खुशियां ही खुशियां जिससे मकर राशिवालों आपका जीवन बदल जाएगा। जो अगली राशी हैं, वे राशी है। मेश राशी मेश राशी वालों को बता दें कि भगवान शनिदेव की क्रिपा से आप लोगों के लिए समय बहुत ही अब अच्छा आ जाएगी और आपको बता दें कि भगवान श्री देव की क्रिपा से आपको अब सफलता के नए अवसर प्राप्त होने वाले हैं। उन अवसरों को प्राप्त करके आप अपने जीवन में आगे बढ़ेंगे। आपको बता दें जो भी आपके रूके कार्य थे वे अब समय पर पूरे होने लगेंगी। आपको बता दें कि जो भी कार्य हैं आप शुरू करना चाहते हैं। उस कार्य में आपको सफलता प्राप्त होगी। दोस्तों, भगवान शनिदेव के आशीरवाद से मेश राशिवालों आपके आए के साधनों में व्रिद्धी होगी। प्राप्ति की आपके लिए संभावना बन रही है। साथ ही साथ, यदि आप नया वाहन या मकान खरीदने को लेकर कोई योजना बना रहे हैं, तुम्हें योजना आपकी अवश्य ही सफल होगी। शनिदेव की विशेश कृपा मेश राशिवालों आपके ऊपर बन रही है समय अब आपकी पूर्णता पक्ष में हैं। समय का आप भरपूर लाब उठाएं और समय को अपने हाथ से न जाने दें। दोस्तों इस लिस्ट में जो अगली राशी आती हैं वे राशी है। विशब राशी विशब राशी वालों को बता दें कि अब भगवान शनिदेव की क्रिपा से ही आपकी आर्थिक स्तिति पहले से बहतर होगी। आपके रूप में कार्य अब सफलता पूर्वक बनेंगे। दोस्तों के साथ मेल जोल बढ़ेगा। साथ ही साथ इस राशी के लोगों को अनेक प्रकार के लाब धन लाब और बड़ी सफलताओं की प्राप्त हुई है। जिसकी वजह से आपकी धन संबंधित जो भी परेशानियां हैं वे सभी परेशानियां दूर होंगी। और साथ ही साथ जो भी कार्य आपके सालों साल से रुके हुए थे, वे कार्य अब आपके सफलता पूर्वक पूरे होंगे। आपको बता दें कि भगवान श गलत नहीं होगा। भगवान शनिदेव के आशीरवाद से अब आपके लिए समय बहुत ही अच्छा साबित होने वाला है। साथ साथ जो लोग विदेश में नौकरी करने का सपना देख रहे हैं, उनका यह सपना पूरा होने के योग बन रहे हैं। साथ ही साथ जो लोग नया वाहन या घर खरीदने की योजना बना रहे हैं, तो वे योजना भी इनकी अवश्य ही सपल होगी। भगवान शनिदेव की आपके ऊपर कृपा द्रिष्टी बनी हुई है, आपकी समस्त मनोकामनाएं पूरी होंगी। और भगवान शनिदेव अब आपको अपने जीवन में अनेक प्रकार के लाभ, धन, लाभ और सफलता की प्राप्ती होने वाली है, जिससे कन्या राश्य आपका जीवन बदल जाएगा। जब दोस्तों इस लिस्ट में जो अगली राशी आती हैं, वे राशी है। इसके साथ ही आपको काफी धन लाभ भी होगा। जब एक तरफ परिवार में खुशियों का माहौल बना रहेगा, वहीं दूसरी तरफ व्यापार में व्रिद्धी होगी। सिंह राशी वालों, अब आपको चारों तरफ से लाभ ही लाभ मिलने वाला है। भगवान शनिदेव की कृपा आपके उपर बन रही है। साथ ही साथ जो लोग नौकरी करते हैं, उन्हें नौकरी में पदोन्नती के साथ साथ वेतन व्रिद्धी की पूरे योग हैं। सिंह राशी वालों आपको बता दें कि भगवान शनिदेव की कृपा से अब आपके लिए धन प्राप्ती के अनेकों अव रप्राप्त होंगे, जिससे आपका जीवन बदल जाएगा और आपकी आर्थिक स्थिती मजबूत होगी। इसके साथ ही आपके घर परिवार में खुशियों का माहौल रहेगा। जो लोग संतान प्राप्ती की इच्छा रखते हैं, उन्हें संतान प्राप्ती का सुख मिलेगा। जिससे घर परिवार में खुशियां ही खुशियां होंगी। दोस्तों आपको बता दें कि भगवान श्रीदेव की कृपा से सिंह राशी वालों अब आपके जीवन में आपको अपार खुशियों की प्राप्ति होगी, जिससे आपका जीवन बदल जाएगा, कहना गलत नहीं होगा सिंह राशी वालों, भगवान श्रीदेव के आशीरवाद से अब समय आपके लिए पूर्ण तह पक्ष में हैं, दोस्तों इस लिस्ट में जो अगली राशी आती है वह राशी है, धनू राशी धनू राशी वालों को बता दें कि भगवान श्रीदेव की कृपा से अब आपक खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा। आपको बता दें, आपके रुके हुए कार्य भगवान शनिदेव का आशीरवाद से अब समय पर पूरे होंगे। आपको अपने परिवार तथा दोस्तों का पूरा साथ मिलेगा। आपको बता दें कि आप लोगों के ऊपर भगवान शनि शनिदेव की कृपा से आपकी धन संबंधित सभी जो परेशानी थी दूर हो जाएंगी और आपको धन प्राप्ति के अनेकों अवसर प्राप्त होंगे। धन में खूब वृद्धि होगी और अनेक प्रकार के लाब, धन लाब और बड़ी-बड़ी सफलता। यह अब आपको प्राप्त होने वाली है। आपको बता दें कि भगवान शनिदेव की कृपा आपके उपर विशेश रूप से बंद रही है। साथ ही साथ आपको बता दें, जो लोग नौकरी करते हैं, उन्हें नौकरी में पदोन्नती के साथ-साथ वेतन वृद्धि के भी योग गहें। आपको बता दें कि भगवान शनिदेव की कृपा से धनु राशी वालों आपके जीवन की समस्त परेशानियों का अंत होगा और आपको अपने जीवन में मिलने वाली है। अब अपार खुशियां ही खुशियां जिससे आपका जीवन बदल जाएगा। इस लिस्ट में जो अगली राशी आती है वह राशी है। कुम्भ राशी, कुम्भ राशी वालों को बता दें कि भगवान शनिदेव की कृपा से ही आपके जीवन में अब खुशियों का भंडार आने वाला है। जादू उस तो भगवान शनिदेव आपके उपर बेहत प्रसन्न है। आपके साथ जो भी आपके रुके हुए कार्य है वे कर रहे हैं। आपके सफलता पूर्वक पूर्ण होंगे और साथ साथ जो लोग व्यापार करते हैं उन्हें व्यापार में लाभ मिलेगा। उनका व्यापार दिन दोगुनी रात चोगुनी तरक्की करेगा। उनको हर तरफ से जब लाब ही लाब मिलेगा। जब लाब ही लाब होँगी। आपको आने वाले समय में अब आए और नौकरी में पदोन्नती मिलेगी। व्यापार में अचानक लाब मिलेगा और आर्थिक स्थिती मजबूत होगी। सभी अधूरे आर्थिक कार्य पूरे होंगे और परिवार में शान्तिव आनंद का वातावरन रहेगा। आपको कोई बड़ी खुश खबरी मिल सकती है। भगवान शनिदेव की क्रिपा से आपके सभी कार्य सफल होंगे। व्यवसाय में अचानक लाब होगा और स्मित धन लाब प्राप्ति की आपके लिए अनेकों योग बन रहे हैं। भगवान शनिदेव की क्रिपा से ही मिथुन राशी, अब आपके जीवन में आपको अपार खुशियों के प्राप्ति होने वाली है, जिससे आपके जीवन में होंगे। साथ साथ जो लोग नया वाहन या मकान खरीदने को लेकर कोई योजना बना रहे हैं, तो में योजना इनकी अवश्य इस सफल होने वाली है। दोस्तों, भगवान शनिदेव का आशीरवाद आपको प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट्स बॉक्स जैशनिदेव अवश्य लिखें। वीडियो को लायक और ज्यादा शेयर करें।